श्री आधिनाथ जैन पीजी कोलेज बीकॉम पाड़ फर्स्ट जेखे बच्चु अबस्ट फर्स्ट में हमारा चल्राथा अधिन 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 दीफिर टान्षूनफो अधिन॥ो अधिन ब्रस्ट नी ग्वली को भाड़्ी प्रक्राथ कुए था देखियो बच्च्चु अणशोर एंधिकप्त्रो का भिकोपन इसकी क्रम में हमने बच्चों तीन कुश्चन कर लिये थे पहला और तीसरा कुश्चन आपको कराया था और आपने कर भी लिया होगा अब हम इससे आगे चलते हैं बच्चों आज कुश्चन नमबर चार देखते हैं बच्चों चमल लिमिटेड का समाविलन बच्चों एक जन्वरी 2016 को हुआ उसने 10 रुपे वाले 10 लाख अंशो का विक्रे के लिए प्रविरण नर्गमित किया अंशो का नर्गमन मुल्ले 5 रुपे प्रीमियम साहित 15 रुपे हैं अभी को पन अनुबंद निम्परकार किया बच्चों शेर अंडर यानि चमल लिमिटेड वाज इनकार्पूरेट उन 1st जन्वरी 2016 एड इसू प्रोस्पेक्टर पोर 10 लाख एकुटी शेर 10 रुपीज इच इस एड 15 रुपीज इंक्लूदिंगे प्रीमियम फ्रुपीज पर शेर अंडर आटे अग्रिमेंट वाज एज अंडर तो देखे बटा अग्रवाल का अंडराइटिंगे 4 लाख जैन का 3 लाख शर्मा का 2 लाख और शहा का 1 लाख टोटल अग्रिमेंट एड़ साय के अग्रुब फ्रुपीज फ्रुणे आग्रवालाइटो पर शहा का 20 लाख और अग्रुपीज फ्रुच रहेगा का 2 लाख रुपीज इस एडर लाख that commission to be pay bill that rate of 2.5 यानि आप अभीकोपकों का व्रक्तिकत दाय तो ये मांत वे ज्याद करें कि अभीकोपन commission के राशी 5% के दर से दे है तो देखे बच्चों आपको under iTrack का liabilities निकालनी है यानि statement showing net liabilities for underwriter तो चार underwriter निकालनी है तो फिर्स्ट अगर्वाल जैन शर्मा शाहा और एक कोलम आप बनाएंगे बच्चों किसका टोटल का तो इस तरह से आप इसकी टेबल तैयार करेंगे बच्चों यानि आप statement showing liabilities for underwriter निकालनी अभीकोपन को कि शुद्य धाइत को दिखा रहे है बच्चों तो आपको कितनी बनाने बच्चों पांच कोलम बनाने हैं तो दिखे बच्चों सबसे पहले आप से question में जो चीज दे रखे बच्चों gross liabilities को लिखना है यानि आपकी gross liabilities given है gross liabilities means share underwriter gross liabilities gross liabilities जे रखे बच्चों अगरवाल की 4 लाख और जैन ने 3 लाख sharma की 2 लाख shoha की 1 लाख total 10 लाख less marked application marked application ने बच्चों 4 लाख 36,000 अगरवाल का 2 लाख 20,000 जैन का और 180 शर्मा का और 20 शाह का और total होता है बच्चों 8 लाख 56,000 तो यह हमारे बच्चता है बच्चों कितना 36,000 अगरवालन 80,000 20,000 80,000 and 144,000 आप्टर देन वी अगर आप देखेंगे जैन शर्मा साह का तो इनका ग्रोस लाइबिटेज का रेशो देखेंगे तो 321 यानि 3 लाग 2 लाग 1 लाग 0 से 0 कट कर दें बच्छो तो क्या रेशो रेजाएगा 321 तो आपको बातना है बच्छो अनमार्क्ट शेयर को डिस्टिबिट करना है तो अनमार्क कितने बच्छो देखेंगे एप्लिकेशन आपके पास रिसेड हुई है एट लाग 98,000 की और एप्लिकेशन मार्क्ट है एट लाग 56,000 का 42,000 है बच्छो तो 42,000 को डिस्टिबिट कर देंगे 321 में यानि 6 तो एक पर 3 से मुल्टिप्लाई गिया बच्छो 21,000, 14,000 और 7,000 और 42,000 टोटल यानि 21,000, 14,000, 7,000 और 42,000 ये माइनस आया बच्छो 36 59 शर्मा का बच्छेगा बच्छो 6,000, 20,000 माइनस 14,000, 80,000 माइनस 7,000 यानि 73 और 1 लाग 2,000 less excess share को distribute करेंगे बच्छो excess share of अगरवाल अनमार्क तो हमने बांट जे बच्छो 321 में और gross liabilities में जाईगे बच्छो 321 में यानि gross liabilities के ratio में distribute करेंगे कितने 36,000 को 36,000 को 6 से divide के बच्छो 6000, 6000 इन्टो 3, 18,000, 12,000 और 6000 यानि और यहां total में dash यह निल हो गया बच्छो minus plus 41,000 इसका हो गया बच्छो Sharma का negative हो गया बच्छो minus 6000, 67,000 अगें excess share distribution action share of Sharma 321, 2 अटा दें बच्छो 3 is to 1, Sharma को requirement नहीं है यानि यह तो plus 6000, 6000 को distribute कर दोगे बच्छो 3 is to 1 में बच्छो 3 is to 1 में बच्छो, 4500 और 1500 निल 36500 निल 65,500 यह इंकर हो जाता है बच्छो net liabilities अब underwriting commission pay करना है बच्छो pay will at the rate of 2.5% तो देखें बच्छो अंडर राइटिंग commission करेंगे अंडर राइटिंग commission अगर आप चैट करें बच्छो तो उससे पहले इस पर एक पर आप इसको दुबारे देख लें बच्छो सबसे पहले हमको calculate करना है बच्छो परतेक का net liabilities चेक करना है तो सबसे पहले आपने लिखा बच्छ लाइबिल्टीज अगरवाल जैन शर्मा शाहा फोर अंडर राइटर है बच्छो तो 4 लाग 3 लाग 2 लाग 1 लाग and total 10 लाग 1 लाग 2 लाग 1 लाग 1 लाग 2 लाग 15 सबसे वहींद फ्रिष्ट नर्स Lãy Сейчас the fossils अगरिए पहलें मारे बच्छो तोंड लाग 6 लाग 10 लाग 10 लाग 20 लाग and 144,000, after then we are deducted unmarked share, unmarked share we are calculate working note application distribute 8,98,000 and marked application 8,56,000, to remaining shares remaining 42,000 it is unmarked shares, unmarked share distributed in the ratio of gross liabilities gross liabilities of Jain Sharma Shah 3,002,001,00,000 .0 are cutting, therefore 3 to 1 in क्या रिश्यो रे जाएगा बच्छो 321 तो 321 में distribute कर देंगे बच्छो unmarked share, unmarked share of 42,000 अर distributed in the ratio of gross liabilities 21,000, 14,000, 7,000 is equal to 42,000. रिमेनिंग बच्छा बच्छो अब अगरवाल नेगेटिव 36,000, जैन 59,000, शर्मा 6,000, शाहा 73,000 and total 1,002,000. Less, access of अगरवाल share, अगरवाल share है बच्छो 321 में distribute किया, 36,000, प्लस किया, तो इस 36 को distribute कर देंगे बच्छो किस ratio में 321 में, वही again gross liabilities में, तो 18,000, जैन के plus transfer करेंगे, 12,000, शर्मा के account में transfer करेंगे, और 6,000, शाहा के account में transfer किये. After then, अगरवाल balance 0, जैन balance 41,000, शर्मा balance negative 6,000, शाहा 67,000 and again access share of शर्मा 6,000 are distributed in the ratio of जैन and शाहा 3 is to 1. र्मा 6,000, so 6000, access share of शर्मा is distributed in the ratio of 3 x 1. Then, जैन diminished is 4500 share and साहा 7.500 share and deducted in शर्मा 6000. आपर जेन नेत लाइबिल्टीज निल 36500 निल 65500 अन वन लाख 2000 आपर जैन वी आर काल्कुलेट अंडर राइटिंग कमिशन हिंदी में वाले देख लीजिए बच्चो एक पर समझ लीजिए अमार कुछ सकल पुझी दाइट चो दे रखा है बच्चो चार लाख तीन लाख दो लाख एक लाख और टोटल दस लाख सबसे पहले आप इसमें से डिडेक्ट करोगे बच्चो कौन सा मार्कड़ एप्लिकेशन को गटाएंगे चिन्ने तंस हमारे पास हैं अगरवाल के 4,36,000 जैन के दो लाख 20,000 शर्मा के एक लाख 80,000 सहा के 20,000 टोटल आठ लाख 56,000 तो अब हमने देखा तो माइनस के 36,000 असी अजार बीस अजार असी अजार और टोटल एक लाख 45,000 अनमार्क में शेयर को डिस्टिबूट करेंगे बच्चो 3,21 में तो अनमार्क कैसे आए बच्चो वर्किंग नोट में देखे बच्चो आठ लाख 80,000 के अप्लिकेशन आई जिनमें से आठ लाख 56,000 चिन्नित हैं तो 42,000 बच्चे इन 42,000 को बच्चो बाढ़ दिया ग्रोस लाइबिल्टीज के रिशो में 3,21 यानि जैन के 3,000 लाख ते बच् 6,000 बाढ़ दिया बच्चो एकसे शेयर उसके बाद शर्मा के शेयर वाइस्तों में माइनस में चलेगे वापिस से तो इसको बाढ़ेंगे बच्चो अब जैन और शाह की रिशो में 3,21 यानि जैन और शाह का देखोगे तो बच्चो क्या रिशो हुआ 3,21 तो इसको हमने ब बाइबिल्टीज होगे हमारी बच्चो निल 36,500 निल 65,500 और 1,2000 अब हमको कैलूलेट करना है बच्चो अंडर राइटिंग कमिशन देना है तो यह आपने उतार लिया होगा बच्चो हुआ यह हुआ हुआ 2,23 तो ऑन ग्शीज मैं आपने राइट करो यह हाँ हुआ 3, Commission, Agderwal, Jain, Sharma, Arshaha तो दिखिए बैटा, Agderwal, 4 lakh, 15 में issue कर रहा है बच्छो, तो कितना हो गया, 60 lakh, 60 lakh का 2.5 percent, 1 lakh, 50,000, Jain के शेर थे बच्छो, 3 lakh, into 15, 45 lakh, into 2.5 upon 100, 1 lakh, 12,500, 2 lakh into 15, 30 lakh, into 2.5 upon 100, 75,000 with बच्छो, और शाहा के हैं बच्छो, 1 lakh, issue price में मिलता है बच्छो, commission 15 से multiply गया, 15 lakh, into 2.5, 37,500, तो देखें बच्छो, 2.5 percent commission pay करना है, और किस ratio में करना है, वा हम distribute करेंग में बच्छो, 2.5 percent, तो Agderwal, 4 lakh into 15, 15, यानि 60 lakh, 16 lakh का 2.5 percent होता है बच्छो, 1 lakh 50,000, जैन का 3 lakh into 15, यानि 45 lakh, इसका 2.5 percent होता है, 1 lakh 12,500, शर्मा 2 lakh into 15, 13 lakh into 2.5 percent, 75,000, शाहा, 1 lakh into 15, यानि 15 lakh into 2.5 upon 100, यानि 37 lakh, 15,000, तो अंडराइटिं कमिशन हमने पेग गिया बच्छो, अगरवाल को, जैन को, शर्मा को, और शाहा को, कितना दिया बच्छो, 5 percent, अंकित मुल्य का देते हैं, 4 lakh into 15, 60 lakh का 5 percent होता है बच्छो, 1,5 lakh, 3 lakh into 15, 45 lakh का 5 percent होता है बच्छो, 1 lakh 12,500, और शर्मा को दिया बच्छो, 2 lakh into 15, 30 lakh का 5 percent, 75,000, 1 lakh का 15, 15 lakh का 5 percent, 37,500, शाहा को दिया बच्छो, तो इसी तरहे आप question number 5 आप करके लाएंगे बच्छो, 6 आप करके लाएंगे बच्छो, X company issued 14,000 share out of which underwriting of A, B and C was 60 percent, 25 percent and 25 percent and 15 percent respectively in addition to if there was a firm underwriting A for 3,200 share, B 1,200 share, C 4,000 share, total application was received at 28,400 share, out of which marked share A rupees A for 7,200 share, B 9,200 share and C 2,000 share, C could not mark his own application of firm underwriting while A and B mark it, however, later on company agreed to rectified mistake C if it is required, एक company ने 40,000 share का निर्गमन किया बच्छो जिसमें A ने 60 percent, B ने 25 और C ने 15 percent अंशो का अभी गोपन किया इसके अतरिक्त A ने 32 अंशो का, B ने 1200 अंशो का और C ने 4000 अंशो का शुड़र अभी गोपन भी किया, कुल 28,400 अंशो के लिए आविजन प्राप्त हुआ, जिसमें A के चिन्नित अंशो, B के 9,200 और C के 2,000 थे, C सुड़र अभी कोपन ने तो अपने अंशो को चिन्नित करना भूल गया, जबकि A और B अपने अंशो के चिन्नित किये, कमनी ने अपकी ये तेक किया कि ये आवशेब गवा तो इस गलती को सुदायने का मौका दिया जाएगा, Determine the liabilities of underwriter if share of firm underwriting are including marked share, share of firm underwriting are not include in marked share, यानि अभी कोपन को के दायत्तो का निर्दान किजिए, यादी firm अभी कोपन तंशो को चिन्नित अंशो में सामिल रखा जाए, और चिन्नित अंशो में सामिल ने रखा जाए, तो देखिए बच्चों, इसमें दो कंडिशन है, कि या तो हम उनको चिन्नित अंशो में सामिल रखें, firm underwriting को, या सामिल ना रखें, तो आपको two methods से solution करना है बच्चों इसका, तो सबसे पहले आप लिखेंगे, statement showing net liabilities for underwriters, तीन underwriter ने तो बच्चों एक total का बनाओगे, तीन underwriter जेदिये बच्चों, A, B, C और A कम बनादेंगे, किसका total का, ये particular का हो गया बच्चों, यानि question number हम करने हैं, बच्चों 6 का first method करने हैं पहले, if share of firm underwriting are include in marked share, gross liabilities, gross liabilities are given, 14,000 का calculate करेंगे बच्चों, A underwriter कर रहा है कितना percent, 60 percent, तो 24,000, B का calculate करोगे, 14,000 into 25 upon 100, क्यानि 10,000, C का 14,000 into 15, 6,000, तो gross liabilities जा आपकी, 24,000, 10,000, 6,000, and total 14,000, first of all, we detected marked share, marked share given हैं बच्चों अपने पास, A के 7,200, B के 9,200, and C के 2,000, लेकिन C के 6,000 और add कर देंगे बच्चों 4,000 को, क्योंकि C ने, bolder बच्चों से, starting में अगर आप देखेंगे, C could not mark his own application for firm underwriting, then firm underwriting of C share, including in marked share, then C share is 6,000, total 22,400, 24,000 में से लेस्ट केया, तो बच्चों तो 16,800, 800, 0, 17,600, less, marked share के बाद आप गटाएंगे बच्चों इसमें से, unmarked share, तो unmarked share working note में calculate कर लेंगे बच्चों, application, total application, share की रिस्टेट हुई है बच्चों आपको, 28,400, इसमें से आप deduct करेंगे बच्चों, marked share, जो भी आपका total आया था बच्चों, 22,400, यानि 6,000 unmarked हो गए है, unmarked ने दिखिये बच्चों, C को requirement नहीं है, के वाल किसकी requirement है, A और B की, यानि इनका ratio होता है, बच्चों, 24,000 और 10,000, 0 से 0 कट किया बच्चों, 12 इस टू 5, मैं distribute करेंगे, आप चाहोता बच्चों इसको, पाइंटम आया के से लिश्ची को भी इंक्लूड कर सकते हो, 6,000, 20,20 को distribute कर जीए बच्चों, 6,000 को डिवाल कर जीए 20 से 30, बच्चों, बच्चों, नेगेटिव 700, नेगेटिव 900, एक्सेश येर, देखेंगे बच्चों, बच्चों, B और C के हो गए, वो ट्रांसफर हो जाएंगे, किसमें, एक को ट्रांसफर हो जाएंगे बच्चों सारे, 700 और 900, यहां प्लस कर देंगे बच्चों, एक्सेश को टोटल में इंक्लोड नहीं करते हैं, बच्चों, यह हमारे आते हैं, बच्चों, नेट लाइबल्टीज, एड, फर्म अंडर राइटिंग, अगें एड करेंगे, बच्चों लास्ट में टोटल लाइबल्टीज निकालने के लिए, फर्म अंडर राइटिंग है, एका, 3200, 1200, 4000, 20,000, यह हमारे वजाएगे बच्चों, टोटल लाइबल्टीज, 14,800, 1200, 4,000, यह हमारी टोटल लाइबल्टीज हुआ, तो दिखे बच्चों, फर्स कंडिशन करें, कुश्चन नमबर 6 का, शेयर भाइबल्टीज, फर्म अडर राइटिंग हर इंक्लूद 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 इंक्ल्ट रर्ण music, ग्रॉस लाइबिल्टीज, ग्रॉस लाइबिल्टीज है बच्छो, A, B और C का, 24,000, 10,000, 6,000, तो टोटल हुआ बच्छो, 14,000, लेस्ट मार्क्र शेयर इसमें से डिडेक्ट कर दिये बटा, 7,200, 9,200, C, 6,000, 22,400, तो रिमेनिंग शेयर आते हैं बच्छो, 16,800, A के, 800, B के, और C के निल, और टोटल 17,600, तो दिखें बच्छो, वर्किंग नोट में पने दिया हुआ है, टोटल एप्लिकेशन है बच्छो, 28,400 की, जिसमें से मार्क्र शेयर का टोटल हो गए बच्छो, 22,400, तो रिमेनिंग ब बच्छो, अनमार्क 6,000, 6,000 को हम distribute कर देंगे बच्छो, A, B, C की gross liabilities में, यानि 24,000, 10,000 और 6,000 में, यानि 12,5, 3, टोटल होगे बच्छो, 20, तो 6,000 को distribute कर दिया तो बच्छो, एक के एक हाते में transfer हुए, 36,100, 1500, 900 and total 6,000, रिमेनिंग आता है बच्छो, 13,200, B का negative चला जाता है बच्छो, 800 में से 1500 deduct करेंगे तो 700 negative and nil में से 900 गटा है तो बच्छो, C का भी negative 900, अब जो बच्छो देखी, B और C का जो negative balance है, negative balance और B and C are transfer in account of A, तो access share A के खाते में transfer हो जाएंगे बच्छो, 700 प्लस 900 यानि 1600 और B और C में से add हो जाएंगे बच्छो, यानि 0 हो जाएंगे बच्छो, B और C का तो nil और A का balance बच्छो, 11600 इस तरीके से total net liabilities बनती है बच्छो, A की only 11600, B और C की कोई liabilities नहीं है बच्छो, अब हम इसमें add करेंगे बच्छो, firm underwriting क्योंकि firm underwriting कंपल सरी है बच्छो लेना, तो 3200 तो A के, 1200 दीके और 4000 C का, तो हमारा total हुआ बच्छो, 8400 तो total liabilities हो जाएंगे बच्छो, 14800, 1200, 4000 और 200,000 तो यह तो था बच्छो, हमारा first, अब अगर वो कह रहा है बच्छो, second, share of firm underwriting are not including in marked share, यानि अगर हम उसको marked share में सामिल ना करें, तो देखें बच्छो, gross liabilities तो वही रहेगी आपकी, gross liabilities वही रहेगी बच्छो, इसमें से mark में share अटा देंगे बच्छो, mark share को include नहीं करेंगे, mark share मतलब firm underwriting share को mark में से अटा देंगे, तो एक के थे बच्छो, 7200, इसमें से 3200 अटा दोगे तो कितना रहेगी बच्छो, 4000, 2000, B का था, 9200, 1200 अटा देंगे, तो 800 दीका रहेगे बटा, C का तो है, क्योंकि C ने तो firm underwriting को mark नहीं किये थे बच्छो, तो mark share के आगे बच्छो कितने, 4000, 8000, 2000, 14000, अब फिर हम गटाएंगे बच्छो, unmarked share, तो total application है आपके पास, 28400, less mark नहीं अपिस में से घटा देंगे, mark application का total हुआ था, बच्छो, 14000, 14000, इसको हम distribute कर देंगे बटा, इनके ratio में, अभी हमने calculate क्या था, 12, 5, or 3, 14400 को 20 से divide किया बच्छो, 720 को 12 से multiply किया, 0, 12, 24, 2, 12, 84, 86, 3600, 14400, 11600, negative होगे बच्छो, 1600 का, तो आपको distribute करना है बच्छो, इसको access share को, B को किसके ratio में बच्छो, A और C में जाएगा, यानि 12 is to 3, यानि 4 is to 1, 5, यहां तो प्लस करिए बच्छो, 16100 को distribute कर दीजे, 4 is to 1 में, 320 निल, फर्म अटराइट निल, यानि एड करेंगे, A का फर्म अटराइट निल, बच्छोंगा, 3200, D का 1200, C का 4000, 30,280, 1200, यह हमारी आजाती है बच्छो, total liabilities, देखे बच्छो, gross liabilities तो भाही रहेगी, 60%, 25 और 15, 40,000 को distribute कर दिया, तो हमारे पास आजाता है बच्छो, 24,000, 10,000, 6,000, तो total हो गया बच्छो, 14,000, less marked share deduct कर दिया, तो marked share हो गया बच्छो, 4,000, 8,000, 2,000, यानि 14,000, इसमें बच्छो not include करना है बच्छो, marked share को mark में firm under writing को deduct कर देना है, A और B के, C ने marked की नहीं बच्छो, तो C के 2,000 ही रहेंगे, total application हो गया, बच्छो, कितने है, 28,400 का, इसमें से marked application गटा दिया, बच्छो, 14,000, तो 14,400, इसको हमने distribute कर दिया, बच्छो, तो less access share हो गया, net liabilities हमारी हो गई, access share between 1600 B का जो है, distribute कर देंगे, उसके बाद net liabilities आया, firm under writing एड़ कर दिया, तो यह हमारी आ जाती है, बच्छो, total liabilities, तो देगे बच्छो, इस तरह से आप practice करके, net liabilities और total liabilities को calculate करना सीखे हैं, आज के लिए इतना बच्छो बागी next करें,